दोस्तो हर साल 11 फेबरिवरी को इंटरनाशनल डे ओफ वोमन एंड गर्ल इन साइन्स मनाया जाता है इस वर्ष इस अवसरबर नैशनल साइन्स अकेडेमी के चार वोमन साइन्टिस्ट को पुरसकार प्रदान किये गए हैं इस अवर्ड को सर्ब वोमन एक्सिलंस अवर्ड कहा जाता है विच इस अवर्ड को सर्ब द्वारा दिया जाता है जिसे Science and Engineering Research Board कहते है which is a statutory body of Department of Science and Technology जो Science and Engineering के फील्ड में basic research को support करती है इस वर्ष इस पुरसकार को चार महीला वैज्ञानिकों ने प्राप्त किया है जिनका नाम है डॉक्टर शोवना कपूर डॉक्टर अंतरा पैनर जी डॉक्टर सोनो गांधी एंड डॉक्टर रितुगुपता वहीं अगर हम इनकी field of expertise की बात करें तो डॉक्टर शोवना कपूर जो IIT Bombay की assistant professor है उन्हें host pathogen interaction and membrane के फील्ड में पुरसकार मिला है सेकंड recipient है डॉक्टर अंतरा पैनर जी जो Mumbai महरास्टर में based National Institute for Research in Reproductive Health की scientist है जिने signal transaction and biology for reproduction के विशय में पुरसकार मिला है इस award की third recipient है है एदराबाद में based National Institute of Animal Biotechnology की scientist Dr. Sonu Gandhi who has received this award for focusing on design and fabrication of label-free biosensors वह ही अगर हम इस award की फोत रिसीपेट की बात करें तो हो है Indian Institute of Technology जोदपुर राजस्तान में based Assistant Professor Dr. Ritu Gupta for her expertise in material science जाते जाते अगर हम International Day of Women and Girl in Science की इस वर्ष के थीम की बात करें तो वो है Women Scientist at the forefront of the fight against COVID-19 तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद मैं यह उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आए होगी तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि इसी प्रकार अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तैंक यू